Welcome back to Indiantorque and आज अपन बात करने वाले हैं ऐसे टॉप फाइव फीचर्स के बारे में जिनकी वजह से आप लोगों को nissan magnite को परचेज करना चाहिए कंपेयर टू renault kiger। क्या ऐसे फीचर्स हैं आज इस वीडियो में जानेंगे, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला फीचर वही इसके फीचर्स हैं जिसमें आप लोगों को 360 डिग्री कैमरा मिल जाता है। बेसिक वेरिएंट से ही आपको जो है डीफॉगर, वाइपर, चारों पावर विंडोज़ जैसे फीचर्स जो हैं वो मिल जाते हैं nissan magnite में। तो जो फीचर्स हैं वही इसका एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है कि आप लोगों को ये गाड़ी काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाली है। साथ ही इसके अंदर जो 360 डिग्री कैमरा मिलता है वो आजकल की जो टाइट स्पॉट पार्किंग है वो वहाँ पर बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होता है। जब आप गाड़ी चला रहे होते हैं डे टू डे लाइफ में, ट्रैफिक में होते हैं बम्पर टू बम्पर, तो वो वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होता है। इस सेगमेंट के अंदर जो परचेज़ कर रहे हैं लोग गाड़ी, वो कई बार हो सकता है कि इंडियन मार्केट में वो पहली अपनी कार परचेज़ कर रहे होते हैं या फर्स्ट टाइम कार उनके घर पे आ रही होती है और वो चलाना सीख रहे होते हैं। उस केस में 360 डिग्री कैमरा या बर्ड आई व्यू कैमरा जिसको बोलते हैं वो एक ब्लेसिंग से कम नहीं है न्यू कार बायर्स के लिए। चलते हैं सेकेंड पॉइंट पे। जो सेकेंड पॉइंट है वो है सिटिंग। जी हाँ, renault kiger और nissan magnite दोनों के ही रिव्यू मैंने आप लोगों के साथ शेयर करे हैं। वेबसाइट पे आप आर्टिकल में भी रिव्यू रीड आउट कर सकते हैं। बट अगर बात की जाए लॉन्ग जर्नी की, लॉन्ग डिस्टेंस ट्रैवल की, तो यहाँ पर जो है nissan magnite की सीट्स थोड़ी सी ज़्यादा कंफर्ट आपको प्रोवाइड करती है। आप थोड़े से हाइटेड फील करते हैं, आपके लेग जो है वो रिलैक्स पोजीशन पे रहते हैं, स्पेस थोड़ा सा ज़्यादा मिल जाता है आपको, ऐसा आपको फील होता है। ऑल्दो स्पेस जो है वो ना के बराबर, मतलब डिफरेंस आप समझ सकते हैं। विड्थ के मामले में तो kiger थोड़ी सी ज़्यादा ही है, बट फिर भी चार लोगों की अगर बात की जाती है सब फोर मीटर एसयूवी में, तो nissan magnite जो है वो आपको काफ़ी अच्छी तरीके से कंफर्ट प्रोवाइड करती है और हेडरूम भी जो है इसका kiger से थोड़ा ज़्यादा ही है। नेक्स्ट जो फीचर है वो है इसकी हैंडलिंग हाईवे पे। nissan magnite जो है वो kiger से ज़्यादा अच्छी हैंडलिंग जो है वो प्रोवाइड करती है हाईवे पे। हाई स्पीड स्टेबिलिटी जो है वो बहुत ही बढ़िया है। हाँ, ये बात ज़रूर है कि इसकी जो स्टीयरिंग व्हील है वो थोड़ी सी हैवी है और वो चीज़ आपको सिटी में थोड़ा सा इरिटेट कर सकती है, टाइट स्पॉट्स पे आप लोगों को वो थोड़ा सा इरिटेट कर सकती है, बट वही इसका एक बहुत बड़ा प्रोज बन जाता है जब आप इसे हाईवे पे लेके जाते हो। हाईवे पे ये गाड़ी जो है वो बहुत ही बढ़िया फील एंड फीडबैक आपको ऑफर करती है। स्टीयरिंग जो है इसका वो बहुत ही बढ़िया है और चलाने में भी आप लोगों को मज़ा आता है। जब मैंने फर्स्ट ड्राइव इंप्रेशन शेयर करा था तभी मैंने आपको उसी टाइम लाइव बताया था, 120 पे मैं स्पीड पे क्रूज़ कर रहा था और काफ़ी अच्छी तरीके से जो है वो ये गाड़ी क्रूज़ कर रही थी। मुझे कहीं से कहीं तक परेशानी नहीं आ रही थी, क्या स्पीड पे गाड़ी चल रही है वो भी पता नहीं चल रहा था। नेक्स्ट जो पॉइंट है वो है इस गाड़ी की अपील, यानी कि एसयूवी स्टैंड जो है वो आप लोगों को nissan magnite में काफ़ी अच्छी तरीके से मिल जाता है। अगर आप देखेंगे renault kiger को तो कहीं ना कहीं वो दूर से एक छोटी क्विड जो है वो जिम जाके आती हुई नज़र आएगी आपको। तो वही एक बात है बहुत बड़ी कि renault kiger जो है वो ट्राइबर और क्विड का मिक्सचर या बोल सकते हैं ना कि दोनों को मिला के एक गाड़ी बना दी गई है, बिकॉज कहीं ना कहीं दोनों गाड़ियों के कैरेक्टर उसमें लिए गए हैं और लुक्स के मामले में तो ऑलमोस्ट वो एक बड़ी मस्कुलर क्विड ही दिखाई पड़ती है, बट जबकि magnite है वो डेफिनेटली काफ़ी मैग्नेटिक अपील करती है और आप लोगों को भी शायद वो पसंद आने वाली है। बट बहुत सारे लोगों के लिए लुक सब्जेक्टिव होता है, तो माइट पॉसिबल आप लोगों के लिए रेनो अच्छी भी, तो माइट पॉसिबल आप लोगों को रेनो kiger भी पसंद आ सकती है और साथ ही साथ आप लोगों को जो है nissan magnite भी पसंद आ सकती है। तो डिपेंड करता है, बट मैंने अपना एक ओवरव्यू बताया इस गाड़ी के ऊपर कि जो एसयूवी अपील होती है, जो सब 4 मीटर कॉम्पैक्ट एसयूवी अगर आप परचेज़ कर रहे हैं तो आपको एक एसयूवी कैरेक्टर मिलना चाहिए गाड़ी के अंदर, वो आपको nissan magnite में ज़्यादा अच्छे से मिलता है। फिफ्थ पॉइंट जो है वो इस गाड़ी की बेसिक वेरिएंट के अंदर मिलने वाले सारे फीचर्स, चारों power windows, rear wiper, defogger, कई सारे ऐसे फीचर्स आपको बेसिक वेरिएंट से इसके अंदर मिल जाते हैं, जो कि इस गाड़ी को वैल्यू फॉर मनी जो है वो अपने सेगमेंट में बना देते हैं। हाँ, ये एक अलग बात है कि कई जगह इसकी जो वेटिंग है वो 5-6 महीने 8 महीने तक चले गई है, बट अभी हम गाड़ी कंपेयर कर रहे हैं, वेटिंग लिस्ट वगैरह कंपेयर नहीं कर रहे हैं। तो यही सारी चीज़ें हैं जो कि nissan magnite को एक स्टेप आगे लेके जाती है इन सभी फीचर्स को अगर देखा जाए तो रेनो kiger से। आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर सारे फीचर्स आप लोगों को जानने हैं तो आप हमारी वेबसाइट पे जाके रीड कर सकते हैं, चाहे रेनो kiger के बारे में जानने हो, nissan magnite से रिलेटेड जानने हो या कुछ और ऑटोमोबाइल्स रिलेटेड डेली की अपडेट्स, इंपॉर्टेंट न्यूज़ जो है वो रीड करनी है, और वो भी इंग्लिश के अंदर। तो देर किस बात की, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है, Indiantorque डॉट कॉम को अभी जाके चेकआउट करें और बेल आइकन वाले बटन को प्रेस करें ताकि वेबसाइट के भी नोटिफिकेशन आपको रेगुलर मिल जाए। एंड अगर अभी तक आपने हमारा चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन वाले बटन को प्रेस करें ताकि यूट्यूब वीडियोस के भी सारे नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। अगर आपको वीडियो पसंद आई है प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। So guys, thanks for this video, see you tomorrow next video. Have a nice day, bye bye and drive safe.